बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए लीची के शरबत की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर लीची को छील कर और इसके अंदर से बीज निकाल के धो के रख लिया है। ये दो कप लीची है। मेजरिंग कप से ही मैंने इसको नापा है, जो मेरे बेकिंग के मेजरिंग कप्स हैं। एक कप इसमें चीनी का जाएगा और तीन कप पानी के जाएंगे इसके अंदर। सबसे पहले आप चीनी को और पानी को हल करके उसको पकने के लिए रख देंगे। चीनी का शीरा हमने गाढ़ा करना है। ये एक कप चीनी है और मैं इसमें एक से डेढ़ दो कप के करीब इसमें मैंने पानी डाला है। बाकी का जो एक कप पानी है वो लीची को ब्लेंड करने में इस्तेमाल होगा। जब तक हमारा शीरा गाढ़ा हो रहा है, हम अपने ब्लेंडर में इसको लीची को हम बिल्कुल अच्छा सा इसका puree बना लेते हैं। आजकल लीची का सीज़न है और लीची बहुत ठंडी होती है। ये बड़ा रिफ़्रेशिंग शरबत है और बड़ा झटपट से तैयार हो जाता है। बस जब हमारी चीनी का शीरा थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा और ये अच्छे से puree बन जाएगी, इसको हमने चीनी के शीरे में डालकर अच्छा सा पका लेना है। puree रेडी हो जाए तो उसको आप छान लीजिए। अच्छी वाली छाननी से, ज़रा बारीक छाननी से छानिए ताकि अगर कोई मोटे पीस बच गए हों तो वो शरबत में ना जाए, क्योंकि फिर वो ग्लास में आते हुए पीते हुए शरबत में आपको अच्छे नहीं लगेंगे। ये देखिए जी, यहाँ पर शीरा अभी गाढ़ा हो रहा है, आप देख सकते हैं इसका कलर भी हल्का हल्का डार्क होता जा रहा है। थोड़ा सा गाढ़ा होगा, पाँच एक मिनट इसको हम पकाएंगे। ये अपनी कंसिस्टेंसी इसकी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। ये देखिए थोड़ा रिड्यूस भी हो गया और गाढ़ा भी हो गया। जब ये अच्छा सा उबल रहा हो तो इसके अंदर छना हुआ लीची का puree हमने ये शामिल कर दिया। अब हमने इसको पाँच मिनट और पकाना है। एक बॉयल आ जाए उसके बाद इसे आप पाँच मिनट तक हल्की आग पर पकने दें ताकि ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए और यकजान हो जाए। उसके बाद इसको हम ठंडा करेंगे और ठंडा करके आप इसे बोतल में डालकर फ्रिज में रख सकते हैं। प्लास्टिक की बोतल में डालें, शीशे की बोतल में डालें। ये बड़ा ही अच्छा सा रिफ्रेशिंग सा ड्रिंक है और बड़े झटपट से फिर बन भी गया है। और जब आपने सर्व करना हो तो सिर्फ पानी, बर्फ़ और लीची का ये शरबत अब हस्ब ज़ायका अपने जित, जितना आपको टेस्ट पसंद है उतना टेस्ट आप पानी में ऐड करके अपने हिसाब से शरबत बनाइए। कुछ लोग इसमें नींबू भी ऐड करते हैं, वो भी अच्छा जायका देता है। तो वो भी एक वेरिएशन हो सकती है कि आप जब शरबत तैयार कर रहे हो तो इसमें आप थोड़ा सा नींबू का रस निचोड़ दें। गर्मियों के मौसम के लिए बड़ी मुफीद चीज़ है। ये देखें ये पक रहा है। पाँच मिनट के करीब मैं इसे पकाऊंगी। साथ में चम्मच हिला रही हूँ ताकि मुझे इसकी कंसिस्टेंसी पता चल जाए। थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए इसे, बिल्कुल स्क्वॉश जितना गाढ़ा नहीं होगा, उससे पतला होगा लेकिन गाढ़ा होगा।
अगर आपको लगे कि इसके अंदर ग्रेन्स रह गए हैं तो आप इसको छान भी सकते हैं। मेरा यहाँ पे sharbat पककर तैयार हो गया और इसको मैंने ठंडा कर लिया। ठंडा करने के बाद इसको आप किसी भी बॉटल में पोर करके इसे फ्रिज में रख सकते हैं। ये 250 ग्राम Lychee से एक लीटर मेरा sharbat तैयार हुआ है। देखिए जी, ग्लास में मैंने यहाँ पे आधा ग्लास पानी लिया हुआ है, उसमें बर्फ़ डाली है और तीन से चार Tbsp sharbat के डाल के ये sharbat तैयार हो जाएगा। हल्का सा चम्मच हिला लें ताकि मिक्स हो जाए। गर्मी के मौसम में ये ठंडा ठंडा sharbat अपने मेहमानों को, घर वालों को पेश कीजिए और उन्हें इम्प्रेस कीजिए। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी रेसिपी को ट्राई करेंगे और कमेंट सेक्शन में मुझे अपनी फ़ीडबैक से आगाह करेंगे। अगली रेसिपी तक के लिए मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।